Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। free Telegram channel है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो ये है twenty six of September current affairs guys, बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है, इनको आप डेली बेसिस पे कवर करते रहिएगा। इसमें आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका सेशन है, कोई भी आपका फीडबैक है, तो आप इसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वैसे स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा कि FRO Mains के लिए Test Series चल रही है, आर ओ आर ओ सचिवालय के लिए कंप्लीट प्रिपरेशन बैच चल रहा है। तो अगर आपने इस बैच को ज्वाइन कर लिया तो आगामी जितनी भी परीक्षा हैं Uttarakhand के अंदर, जो भी एग्जाम होने वाले हैं, उन सभी की तैयारी आपकी बहुत अच्छे से तरीके से हो सकती है अगर आपने इस बैच को ज्वाइन कर लिया। साथ साथ करंट अफेयर्स के पी डी एफ्स आप ले सकते हैं, ये डेली बेसिस पे आती हैं और डेली एम सी की प्रैक्टिस चलता है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स। तो सबसे पहले न्यूज़ आ रही है जी एस टू से, प्रवर्तन निदेशालय के यहाँ से न्यूज़ आ रही है, ई डी के यहाँ से, यानी कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के यहाँ से। तो क्या कह रहे हैं ईडी वाले, उनका कहना यह है कि unlike laws governing other agencies, जो पुमला है यानी कि prevention of money laundering act allow करता है ईडी को to take cognizance of any offence across India with और without the consent of state governments. जिस तरह से सीबीआई को किसी स्टेट की परमिशन लेनी पड़ती है उस स्टेट में जाकर वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, ईडी को पुमला एक्ट के तहत, prevention of money laundering act के तहत ये एक उसको फैसिलिटी प्रोवाइड होती है कि उसको किसी राज्य से परमिशन नहीं लेनी पड़ती अगर उसको किसी राज्य में जाकर कोई भी इन्वेस्टिगेशन करनी है। यानी कि ईडी कोई भी केस ले सकता है किसी भी राज्य में, उसको इसके लिए कोई परमिशन की ज़रूरत नहीं है। जबकि यहीं पर अगर सीबीआई की बात करें तो उसको परमिशन की ज़रूरत है। Schedule of the PMLA has increased from 6 offences in 2002 to 30 groups of offences encompassing over 147 provisions now. तो पहले पुमला के अंदर 6 ऑफेंसेस आया करते थे सिर्फ 2002 में, अब ये बढ़ते बढ़ते 147 ऑफेंसेस ऐसे हैं या 147 प्रोविजंस ऐसे हैं जो इसके तहत डाल दिए गए हैं। National investigation agency N I A too has powers to take suo motu cognizance. तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो बाद में बनाई गई, जब 2008 का अटैक हुआ, मुंबई टेरर अटैक्स हुए, तो उसके बाद 26/11 के हमलों के बाद एन आई ए बनाई गई नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, और उसको भी पावर दी गई कि उनके पास पावर है कि वो सुओ मोटो यानी खुद ब खुद कॉग्निजेंस ले सकते हैं किसी भी ऑफेंस का जो देश भर में हो रहा है। It is limited to about a dozen offences, लेकिन यहाँ पे कुछ 12-13 ऑफेंसेज हैं जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एन आई ए को दी गई है।
फिर बात आती है अमेंडमेंट इन पुमलाज एम्बिट। तो 2009 में क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी जो सेक्शन 120 बी के तहत हुआ करता था आईपीसी को, आईपीसी के अंदर, उसको पुमला में ऐड कर दिया गया। This has allowed the ED to enter any case where a conspiracy is alleged, यानी कि इस एक्ट के तहत 2009 में जो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी को ऐड कर दिया गया पुमला में, तो इससे ईडी को ये पावर मिली कि जहाँ पर भी कहीं पे भी षड्यंत्र की अगर बात कही जा रही हो या कहीं पर भी यह आरोप लगा हो कि वहाँ पर षड्यंत्र हुआ है, कॉन्स्पिरेसी है, तो वहाँ पे ईडी एकदम से कूद सकती है। Even if the principal offence is not part of the PMLA schedule, लेकिन अगर पुमला का शेड्यूल भी ना हो प्रिंसिपल ऑफेंस, तब भी वहाँ पे वो जा सकता है। 2009 में ED also got international jurisdiction as far as tracking laundered money was concerned. Laundered money का मतलब क्या है, लॉन्ड्री क्या होता है, मनी लॉन्ड्री का अगर हम मतलब समझिए, इसका इस तरह से मतलब समझिए, लॉन्ड्री वो जगह होती है जहाँ पे हम अपने गंदे कपड़ों को धुलवाते हैं, उसको साफ़ करवाते हैं। यानी कि गंदे कपड़ों को अगर हमें साफ़ करवाना है तो हमें उसको कहते हैं कि हमें, हमने इसको लॉन्ड्री में दिया है। तो मनी लॉन्ड्री भी कुछ इसी तरह से होती है। अगर मेरे पास ब्लैक मनी है और उझे, उसे मुझे वाइट मनी में कन्वर्ट करना है तो उसको क्या करने, क्या करना होगा, मनी को लॉन्डर कर देना होगा। तो यही एक जो तरीका होता है, इसको मनी लॉन्ड्री कहते हैं। तो 2009 में इंटरनेशनल ज्यूरिसडिक्शन का जो कोटा था वो भी इसको मिल गया। और 2015 और 2018 में ED was allowed to attach properties in India equivalent to properties acquired abroad through laundered money. तो 2015 और 2018 में फिर ईडी को ये पावर मिल गई कि अगर कोई व्यक्ति ने, अगर किसी व्यक्ति ने पैसे का गलत इस्तेमाल करके फ़ॉरेन में इंटरनेशनली कुछ प्रॉपर्टीज़ खरीदी हैं तो उतने ही रुपए की प्रॉपर्टी अगर उसकी इंडिया में है तो उसको अटैच कर सकता है, यानी कि उसकी जब्ती कर सकता है। 2019 में गवर्नमेंट ने अलाउ कर दिया ईडी को to attach properties earned directly और indirectly through an alleged criminal activity that has even relatable to a scheduled offence. तो पुमला के प्रोविजंस अगर हम देखें जिनके ऊपर कंटेंशियस है, यानी कि जो विवादास्पद है, अगर उनको देखें तो PMLA's provision on the admissibility of statements made by the accused as evidence and the stringent bail provisions have been the most contentious. यानी कि अगर किसी को ईडी ने अरेस्ट किया है, पुमला के तहत कोई अरेस्ट हुआ है, तो वहाँ पर बेल की प्रोविजंस बहुत मुश्किल हैं। यानी कि अगर किसी पर्सन को मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अरेस्ट कर लिया गया है तो बहुत मुश्किल है कि वो जेल के चार दीवारी से बाहर आ जाए। It is the only act in the country in which a statement recorded before an investigation officer is admissible in court as evidence. Court में अगर आप पुलिस के सामने कोई गवाही देते हैं तो वो कोर्ट के अंदर एडमिसिबल नहीं होती, इस बिना पे कि हो सकता है कि पुलिस ने आपके साथ ज़्यादती की हो, हो सकता है कि पुलिस ने या इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स ने आपको डराया हो, धमकाया हो, तो आपने उनके दबाव में आकर अपनी, अपना अपना जो आपकी जो बात कही उन्होंने, आपने उनको सामने बात बोल दी। फॉर एग्जांपल, ये इसलिए कोर्ट इसको मानता नहीं है। कोर्ट अपने सामने गवाही दिलवाता है कि वहाँ पे उस पर्सन को डर नहीं होगा कि वो पर्सन जवाब दे।
लेकिन यही एक्ट ऐसा है मात्र कि पुमला एक्ट ऐसा है कि इसके तहत अगर कोई क्रिमिनल एक इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के सामने जो भी गवाही देता है, जो भी अपनी बात रखता है, उसको कोर्ट ऑफ लॉ में भारत के अंदर उसको एडमिसिबल माना जाएगा, यानी कि वो कोर्ट उसको एक्सेप्ट करती है अगर किसी पर्सन को पुमला के तहत अरेस्ट किया गया है। ये बहुत बड़ी बात है। नेक्स्ट आता है the provision for bail stipulates that a magistrate will not grant bail to an accused unless he is convicted that prima facie no case made out. This provision was struck by the Supreme Court on the ground that is presuppose the trial at the stage of bail itself. इसको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था फिर बाद में। But a larger bench headed by Justice M Khanwilkar, उन्होंने अपहेल्ड किया कि सभी प्रोविजंस जो हैं पुमला के वो सही हैं, इंक्लूडिंग स्ट्रिक्ट बेल कंडीशंस। और मनी लॉन्ड्रिंग केस में जो बहुत मुश्किल से बेल मिलती है, बेल के कंडीशन जो इतने स्ट्रिक्ट हैं उनको भी सही बताया ए एम खानविलकर की पीठ ने। नेक्स्ट आता है जो ट्रस है, मिस ट्रस है, वो यूके की नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर बन गई हैं। तो Miss Truss won a vote share of 57% और जो former vice chancellor, former chancellor थे ऋषि सुनाक, उनको हराकर वो जीत गई हैं। Miss Truss is set to become Britain's fifty sixth prime minister and the third women to hold the position. तो वो फिफ्टी सिक्स्थ प्राइम मिनिस्टर बनी है और तीसरी महिला बनी है जिनको ये पोस्ट मिल रही है। और वो बालमोरल कैसल गई हैं स्कॉटलैंड में, जहाँ पे उन्होंने शपथ लेंगी। और क्वीन को उस टाइम पे क्वीन जिंदा थी तो क्वीन को उन्होंने अपने क्रेडेंशियल्स रखे थे। नेक्स्ट आता है Gehlot government to roll out urban job scheme. तो जो गहलोत गवर्नमेंट है राजस्थान के अंदर, वो जिस तरह से मनरेगा ग्रामीण क्षेत्रों के लिए एक स्कीम है, उसी प्रकार से अर्बन गारंटी जॉब स्कीम, जिसके बारे में बहुत लंबे समय से बात की जा रही थी, उसको रखा है। तो एक urban employment guarantee scheme will be rolled out in Rajasthan from September ninth with a budgetary provision of 800 crore in 2022-23। तो 800 करोड़ के बजटरी प्रोविजन के साथ SEPTEMBER 9 को इसको लॉन्च कर दिया गया था। More than 2.2 lakh families have registered under the scheme. करीब करीब 2 लाख फैमिली से ज़्यादा स्कीम के तहत रजिस्ट्रेशन किया है, which is expected to provide employment to the poor and needy people including those affected by the pandemic. तो जिनको महामारी के द्वारा, हालांकि महामारी के द्वारा कोई ऐसा हम कह सकते हैं शख्स रहा हो जिसको इफेक्ट ना किया हो महामारी ने, पैंडमिक ने, लेकिन फिर भी जो आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुए हैं उनको भी, उनको ये जो स्कीम है वो बहुत ज़्यादा हेल्प प्रोवाइड करेगी। Chief Minister Ashok Gehlot had announced the launch of the scheme named after former Prime Minister Indira Gandhi. तो इंदिरा गांधी जी के नाम पे इसको रखा गया है। The scheme will provide hundred days of employment. 100 दिन का जिस तरह से नरेगा में मिलता था, मनरेगा में मिलता था, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act के तहत जो 100 दिन का काम मिलता है, उसी प्रकार से इसमें भी अब वो महात्मा गांधी थे, ये इंदिरा गांधी हो गई हैं और इनको 100 दिन का काम मिलेगा। Employment to families living in urban area, जो शहरी क्षेत्रों में रहते हैं, on the lines of the MNREGA. तो मनरेगा के तहत बिल्कुल सेम टू सेम यहाँ पे भी मिलेगा। जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं 18 से लेकर 60 साल की उम्र तक के, जिनके पास जॉब कार्ड होल्डर होगा, यानी कि अगर जॉब कार्ड है वो उनके पास, तो वो एलिजिबल हैं कि वो ये काम कर सकते हैं।
नेक्स्ट आता है ministry of home affairs has been ranked at one under the central ministries portal. तो सेंट्रल मिनिस्ट्रीज पोर्टल के तहत मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स यानी कि गृह मंत्रालय जो है, जो श्री अमित शाह जी के अंडर आता है, उनको रैंकिंग नंबर वन दी गई है in a national e governance service delivery assessment, जिसको कंडक्ट किया है किसने, डी ए आर पी जी ने, यानी कि department of administrative reforms and public grievances, तो उसके तहत उसको फर्स्ट रैंक मिली है। तो डिजिटल पुलिस पोर्टल जो है एन सी आर बी का, उसको दूसरे नंबर पर रखा गया है in the assessment under the central ministry services portal. National e governance service delivery assessment इसको कंडक्ट करवाता है डी आर पी जी, किसके साथ, नैसकॉम के साथ और के पी एम जी के साथ दो हज़ार इक्कीस में। ये एक पीरियोडिक असेसमेंट है intended to improve the effectiveness of states. तो ये इसलिए रखा गया है जिससे कि जो स्टेट्स हैं, राज्य हैं, केंद्र शासित प्रदेश हैं, वो अपनी ऑनलाइन सर्विसेज अपने नागरिकों को बहुत अच्छे से और त्वरित रूप से दे सकें, जिससे कि उनके जो ऑनलाइन पोर्टल्स हैं उनकी रैंकिंग इंप्रूव हो सके, इसलिए ये काम उठाए करे जा रहे हैं। All government portals that were evaluated were divided into two main category. सभी गवर्नमेंट पोर्टल्स को दो कैटेगरीज में बांट दिया गया है। एक तो स्टेट्स की यूनियन टेरिटरीज की सेंट्रल मिनिस्ट्री पोर्टल, एक state union territory central ministry services portals. फिर चार मेन पैरामीटर्स हैं। क्या क्या पैरामीटर्स हैं? एक तो एक्सेसिबिलिटी, यानी कि आपकी सुलभता क्या है, यानी कि आप वहाँ तक पहुँच पा रहे हैं, एक्सेस कर पा रहे हैं। कंटेंट अवेलेबिलिटी, कि वहाँ पे क्या कंटेंट अवेलेबल है। फिर ईज़ ऑफ यूज़, कितनी आसानी से आप उस चीज़ को यूज़ कर पा रहे हैं। इन्फॉर्मेशन सिक्योरिटी, वहाँ पे अगर आप कुछ इन्फॉर्मेशन है तो वो सिक्योर है या नहीं। Privacy for central ministry portals, और उनकी प्राइवेसी क्या है। एक additional three parameters were also used for the central ministry services portals, जैसे कि एंड सर्विस डिलीवरी, यानी कि लास्ट में जो सर्विस डिलीवरी है वो किस तरह से हो पा रही है। इंटीग्रेटेड सर्विस डिलीवरी, यानी कि एक मिनिस्ट्री से दूसरी मिनिस्ट्री का अगर मान लेते कोई काम ऐसा है जो दो मिनिस्ट्री या तीन मिनिस्ट्रीज़ की हेल्प से हो पाएगा, तो क्या आपस में मिनिस्ट्रीज इंटीग्रेटेड हैं या नहीं है। एंड रिक्वेस्ट ट्रैकिंग, और रिक्वेस्ट यानी कि जो आपने एप्लीकेशन डाली है, आपने रिक्वेस्ट डाली है, तो क्या आप उसको ट्रैक कर पा रहे हैं, इन सब की फैसिलिटी की बात की जा रही है। नेक्स्ट आता है जी एस थ्री से न्यूज़ आ रही है कार्स के ऊपर, ऑटोमोबाइल के ऊपर बात करें तो सीट बेल्ट्स और हेड रिस्ट्रेंट्स की बात की जा रही है और सेफ्टी रेगुलेशंस की। तो देखिए पिछले दिन हमने देखा था जिस तरह से जो साइरस मिस्त्री थे, जो फॉर्मर टाटा सन्स के चेयरपर्सन रहे थे, चेयरमैन रहे थे, उनकी जो मृत्यु हुई पीछे बैठे हुए भी, तो पीछे अब माना जाता है, अमूमन ऐसा माना जाता है कि जो व्यक्ति आगे बैठते हैं ज़्यादातर एक्सीडेंट्स में अगर हेड ऑन कॉलिजन होता है, गाड़ी की आगे से टक्कर होती है, तो ज़्यादातर पीछे वाले व्यक्ति बच जाते हैं और आगे वाले व्यक्तियों की मृत्यु हो जाती है। लेकिन इस केस में जस्ट उल्टा हुआ कि आगे के जो दो लोग बैठे थे वे दोनों के दोनों बच गए और जो पीछे दो लोग बैठे थे वे दोनों के दोनों उनकी डेथ हो जाती है। इसका एक बहुत बड़ा रीज़न ये था कि गाड़ी जब बहुत तेज़ स्पीड पे थी और बिल्कुल उसकी स्पीड ज़ीरो हो गई तो पीछे वाले आदमी का को इतनी तेज़ झटका लगा क्योंकि उन्होंने सीट बेल्ट नहीं लगा रखी थी कि वो आगे आगे गिरे और जिससे कि उनके जो इंजरीज़ हुई और वो उस इंजरी की वजह से उनकी डेथ हो जाती है।
तो अब यहाँ पे जो बात की जा रही है, यहाँ पे सिंपल सी एक बहुत ही जो कॉन्सेप्ट था थ्री पॉइंट सीट बेल्ट का, जो इस टाइम पे आती है सभी गाड़ियों में जो इस टाइम पे आप जो सीट बेल्ट देखते हैं वो थ्री पॉइंट सीट बेल्ट है। और एक आती है two point seat belt. Two point seat belt हमें कहाँ दिखती है? वो हमें दिखती है एयरक्राफ्ट में। जब आप एरोप्लेन में बैठते हैं, एरोप्लेन में जो कहा जाता है कि आप अपनी हवा में हवाई पेटी बांध लीजिए, यानी कि जो एरोप्लेन की जो सीट बेल्ट होती है जो हमें को कहा जाता है बांधने के लिए, वो टू पॉइंट सीट बेल्ट होती है और ये थ्री पॉइंट सीट बेल्ट है जो हम कार्स में बांधते हैं। तो थ्री पॉइंट सीट बेल्ट उसको इंजीनियर किया था नील्स एवर बोहलिन ने। एक पैसिव सेफ्टी डिवाइस था जिसको सबसे पहले जो स्वीडिश कार कंपनी है वोल्वो, उसने इंट्रोड्यूस किया था 1959 में। हालांकि वोल्वो ये भी कहती है 2020 के बाद से कि उनकी कार में कोई मर नहीं सकता। अगर 2020 के बाद के जो मॉडल्स हैं वोल्वो की कार के, तो उनका वोल्वो का कहना ये है कि हमने अपनी कार को इतना सेफ एंड सिक्योर बनाया है कि हमारी कार में बैठकर कोई पर्सन सीरियसली इंजर्ड या मर नहीं सकता। And now standard in cars sold in India is a low cost restraint system. अभी एक लो कॉस्ट है और सभी कार्स को मैंडेटरी है कि सभी कार्स को देना है। बात यह है कि ये पीछे वाली सीट्स के लिए भी होता है, लेकिन 95% से ज़्यादा लोग ऐसे हैं पूरे भारत में, ऐसा कहा जा रहा है, अलग-अलग रिसर्चेस बताती हैं कि लोगों को या तो पता ही नहीं है कि पीछे भी बैठ के सीट बेल्ट लगानी होती है, या उनको इसके बारे में जो कानून है उसके बारे में भी नहीं पता है, और तीसरी बात यह है कि वे लोग लगाते ही नहीं हैं। In the US, unrestrained drivers and passengers represented 48% of all deaths in vehicles crashes during 2016। Next, Tamil Nadu के एक पापनकुजी विलेज से एक न्यूज़ आ रही है कि 100% वहाँ पे ग्रे वाटर का सैचुरेशन किया गया है, सैचुरेशन मैनेजमेंट हुआ है 100% ग्रे वाटर का। यानी कि जो ग्रे वाटर है, ग्रे वाटर कौन सा पानी होता है? जो हमारे किचन से निकलता है, वॉशिंग मशीन से निकल रहा है कोई पानी, यानी कपड़े धोने की वजह से, नहाने की वजह से, जहाँ पे इंसान का या जानवर का मलमूत्र उसमें इंट्रोड्यूस नहीं किया गया, यानी कि यूरिन और डंग उसमें नहीं डला हुआ है, जो सिर्फ नहाने के वजह से पानी हुआ है, कपड़े धोने की वजह से जो पानी गंदा हुआ है, या बर्तन धोने की वजह से जो पानी गंदा होता है, जो पानी ग्रे हो जाता है, उस पानी को 100% उसको वापस से सैचुरेशन के रूप में हम उसको वापस से यूज़ कर सकते हैं उस पानी का, तो वो मैनेजमेंट किया गया है तमिलनाडु के गाँव में। तो a grey water management system has been successfully implemented in Papankuzhi village panchayat in Kanchipuram district of Tamil Nadu. System में इंक्लूड किया गया है इंडिविजुअल हाउस होल्ड की जो इंडिविजुअल अलग अलग घर हैं उनके सोक पिट्स हैं, यानी कि गड्ढे बनाए गए हैं वहाँ पे, एंड कम्युनिटी सोक पिट, फिर एक बाद में कम्युनिटी सोक पिट बनाया गया है जहाँ पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल टाइप के फिल्टर लगाए गए हैं, जो बयालीस हज़ार लीटर जो ग्रे वाटर जो जनरेट होता है हर रोज़ गाँव में उसको ट्रीट करता है। The initiative is a part of the Swachh Bharat Mission Gramin. Swachh Bharat Mission Gramin के तहत ये बना है। ग्रे वाटर क्या होता है? Grey water is the category of waste water, ये गंदा पानी होता है, that is not contaminated with faecal matter and urine, यानी कि यूरिन भी ना हो उसमें और फीकल मैटर भी ना हो। फीकल मैटर का मतलब हुआ कि जैसे जो मल मूत्र होता है, मूत्र या मल होता है, वो भी उसके अंदर ना हो, तो उसको हम फीकल मैटर कहते हैं। दिस इंक्लूड्स, अब कौन कौन सा पानी होता है, जैसे नहाने से आया, कप-, बर्तन धोने से आया, कपड़े धोने से जो पानी आया, लॉन्ड्री से जो पानी आया, उसको इसके अंदर इंक्लूड करते हैं।
कुछ एरर हो गई थी, अब देखते हैं। नेक्स्ट आता है कि N H P C signs M O U for development of pilot green hydrogen technologies. तो एन एच पी सी ने एम ओ यू साइन किया है जिससे कि पायलट ग्रीन हाइड्रोजन टेक्नोलॉजी बना सकें। एन एच पी सी ने साइन किए हैं दो M O U in line with the country's resolve to reduce the carbon footprint, कहाँ पे? लेह में और कारगिल डिस्ट्रिक्ट में, लद्दाख के अंदर। तो लद्दाख के अंदर बात की जा रही है। नेक्स्ट आता है प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी ने अनवील किया है स्प्रिंट चैलेंज, जिसका एम था to give a boost to usage of indigenous technology in Indian navy, कि भारतीय नौसेना के अंदर इंडिजिनस टेक्नोलॉजी यानी कि स्वदेशी जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उनका इस्तेमाल को बढ़ाया जाए, तो उसको इस्तेमाल करने के लिए स्प्रिंट चैलेंज लाया गया है। तो in a bid to achieve आत्मनिर्भरता in defence and as part of Azadi ka Amrit Mahotsav, national innovation and indigenisation organisation जो है N I I O, in conjunction with the defence innovation organisation aims to induct at least 75 नए इंडिजिनस टेक्नोलॉजी। यानी उनका कहना यह है कि 75 नई टेक्नोलॉजी ऐसी इंट्रोड्यूस की जाएगी इंडियन नेवी के अंदर जो सिर्फ भारतीय होंगी, भारतीय तकनीक से ही वो बनी होगी। ये जो कोलैबोरेशन है ये क्या, इसका स्प्रिंट नाम दिया गया है, यानी कि support pole vaulting in R and D, यानी कि research and development through innovations for defence excellence, iDEX. ये एन आई ओ और जो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट एक्सेलरेशन सेल है उनके द्वारा इसको करा गया है। नेक्स्ट आता है नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है, 2019 में इसको बनाया गया था, स्टार्ट किया गया था, उसको समझते हैं। तो नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम क्या है? तो national clean air programme was launched by the ministry of environment forest and climate change, M O E F C C ने इसको जनवरी 2019 में स्टार्ट किया था। ये एक लॉन्ग टर्म है, टाइम बाउंड है, नेशनल लेवल स्ट्रेटजी है। ये सभी वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। UPSC या PCS आपको यहीं पे फंसाएगा। लॉन्ग टर्म की जगह शॉर्ट टर्म लिख देगा, टाइम बाउंड की जगह टाइम अनबाउंड लिख देगा, कुछ भी लिख के आपको फंसा सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट को ध्यान रखिए कि ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, लॉन्ग टर्म के लिए सोचा गया है, लंबे समय के लिए, टाइम बाउंड है, लेकिन समय की एक सीमा रहेगी, उसमें आपको करना है। नेशनल लेवल यानी पूरे नेशनल लेवल पे स्ट्रेटजी तैयार की जा रही है, मेकिंग डिटरमाइंड एफर्ट्स कि हम कुछ ऐसे एफर्ट्स लाएं जिससे कि एयर पोल्यूशन को हम डील कर सकें जो पूरे देश में व्याप्त है। The objective of the NCAP is comprehensive mitigation action, जिससे कि प्रिवेंशन भी हो सके, कंट्रोल भी हो सके, और अबेटमेंट का मतलब है कि जो प्रदूषण है वो हम कम भी कर सकें। एनकैप के अंदर यानी कि एन सी ए पी के अंदर, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के अंदर ये एनविसाज किया गया था, यानी कि ये परिकल्पना की गई थी कि हम 20 से 30% का रिडक्शन जो पर्टिकुलेट मैटर का जो कॉन्सेंट्रेशन है, यानी कि पर्टिकुलेट मैटर का जो उत्सर्जन है, उसमें हम 2024 तक कम कर लेंगे। और एनकैप जो इम्प्लीमेंट किया गया है वो भारत के 132 शहरों में किया गया है, जिनको नॉन अटेनमेंट सिटीज़ कह रहे हैं। नॉन यानी कि N O N A double T A I N M E N T. तो नॉन अटेनमेंट का मतलब ये है कि ये वो स्टेट्स हैं या ये वो सिटीज़ हैं जिन्होंने इतना अच्छा काम नहीं किया और अपने यहाँ पे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा कर रखा है, यानी कि नॉन अटेनमेंट है, इन्होंने अटेनमेंट नहीं किया, पॉल्यूशन का लेवल जो कम करना था वो नहीं कर पाए। There has been an overall improvement, overall improvement तो हुआ है पी एम टेन के पी एम टेन कॉन्सेंट्रेशन में पिचानवे शहरों में, including twenty cities conforming to the national ambient air quality standards in the year दो हज़ार इक्कीस बाईस एज़ कम्पेयर टू दो हज़ार सत्रह। तो बीस सिटीज़ ने तो जो, अ, national ambient air quality standards हैं उनके तहत एक कोऑर्डिनेशन भी कर लिया है, यानी कि उनके तहत जो, अ, national ambient air quality standard के तहत जो होना चाहिए था उतने स्टैंडर्ड्स पे वो आ गए हैं। NCAP covers non attainment cities, जहाँ पे national ambient air quality standard जो हैं पिछले पाँच सालों से लगातार अगर वो बढ़ते चले जाएंगे तो उसको हम नॉन अटेनमेंट सिटी कह देंगे। मान लेते हैं अगर कहीं पे पोल्यूशन का लेवल टू होना चाहिए, लेकिन अगर वहाँ पे पोल्यूशन का लेवल लगातार टू से ज़्यादा आ रहा है, अ, पिछले पाँच सालों में, तो उसको नॉन अटेनमेंट सिटी कह दिया जाएगा। Under N C A P one twenty four cities को आइडेंटिफाई किया गया था और जो आठ को और किया गया था जो मिलियन प्लस, अ, सिटीज़ हैं, यानी कि जहाँ पे दस लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है, और फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन, फिर million plus cities challenge funds are covered. Under NCAP international organisations have also engaged to provide technical assistance, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशंस को भी इस्तेमाल किया जा रहा है जिससे कि आप असिस्टेंस दे सकें। फॉरेस्ट कवर की बात की जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत में फॉरेस्ट कवर कितना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ध्यान समझिएगा। तो जो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है देहरादून में, वो जो ऑर्गेनाइजेशन है मिनिस्ट्री के अंदर आती है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के तहत आती है, वो कैरी आउट करता है, यानी कि हर साल, हर साल तो नहीं कह सकते, हर दो साल में बाई एनुअल एक भारत की India state of forest report निकालता है I S F R, और नाइनटीन एटी सेवन से लगातार निकाल रहा है। जो सबसे लेटेस्ट आई है वो दो हज़ार इक्कीस की आई है, अब दो हज़ार तेईस में वापस I S F R आएगा। As per the latest I S F R दो हज़ार इक्कीस, टोटल फॉरेस्ट एरिया जो है भारत में वो ये इतना हेक्टेयर है और twenty one point seven one percent geographical area है भारत का, यानी कि भारत का अगर ज्योग्राफिकल एरिया सौ परसेंट है तो उसका इक्कीस परसेंट जो एरिया है, इक्कीस पॉइंट इकहत्तर, इक्कीस पॉइंट सात एक परसेंट जो एरिया है वो किसके अंदर आता है, वो जंगल के अंदर, अंदर आता है। वो अलग बात है, जब हम पूरा I S F R पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि जंगल, भारतीय सरकार जंगल किसको कहती है, कैनोपी का क्या मतलब होता है, वो सब चीज़ें उसमें पढ़ेंगे। वेरियस स्कीम्स को इम्प्लीमेंट किया गया है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की, यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन की, जिससे कि देश के अंदर फॉरेस्ट कवर या ट्री कवर को बढ़ाया जा सके। These include national afforestation programme, national afforestation programme चलता है, ग्रीन इंडिया मिशन चल रहा है जो ministry of environment forest and climate change, uh, implement कर रही है। नेशनल एफॉरेस्टेशन प्रोग्राम एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिससे कि जो डिग्रेडेड फॉरेस्ट है, यानी कि जो जंगल ख़राब हो चुके हैं, उसको वापस से सुधारा जा सके। अब जो नेशनल एफॉरेस्टेशन प्रोग्राम है उसको ग्रीन इंडिया मिशन के तहत, अ, मर्ज कर दिया गया है और ये आठ मिशंस में से एक है। जो ये national mission for a green India जो है, ये जो national action plan on climate change है एन ए पी सी सी, तो एन ए पी सी सी के तहत जो आठ मिशंस हैं उनमें से एक मिशन आता है।
तो अब देखते हैं कि स्टेट और यूनियन टेरिटरी वाइज देख लेते हैं कि I S F R 2021 के हिसाब से फॉरेस्ट कवर कितना है। अगर हम टोटल फॉरेस्ट कवर की बात करें तो भारत में टोटल फॉरेस्ट कवर कितना है, 21.71% है। और स्टेट की बात करें तो स्टेट में फॉरेस्ट एरिया अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा जो एरिया आता है फॉरेस्ट के अंदर वो आता है मध्य प्रदेश में। ये seventy seven lakh forty nine thousand three hundred hectare जो है ये सबसे ज़्यादा एरिया एमपी में है, फिर दूसरे नंबर पर अरुणाचल प्रदेश में है, फिर तीसरे नंबर पर छत्तीसगढ़ में है। सबसे कम जंगल का जो एरिया है वो हरियाणा के अंदर आता है। यूनियन टेरिटरी में देखें, केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज़्यादा जो एरिया है वो अंडमान निकोबार आइलैंड्स में है, फिर लद्दाख में है और मिनिमम जो है वो चंडीगढ़ में है। ये तो था एरिया वाइज। अगर हम परसेंटेज वाइज देखें कि किस, कौन सा राज्य ऐसा है जिसका अपने एरिया के हिसाब से सबसे ज़्यादा परसेंटेज के हिसाब से वहाँ पर जंगल है, तो परसेंटेज वाइज देखें तो सबसे ज़्यादा जो जंगल मिलेगा वो आपको मिलेगा मिज़ोरम के अंदर। अगर हम मिज़ोरम देखें तो मिज़ोरम के अगर आप देखेंगे चौरासी पॉइंट पाँच तीन, eighty four point five three percent Mizoram तो जंगल ही है। यानी जितना बड़ा भी मिज़ोरम है, हमें ये नहीं पता, मतलब हम ये नहीं कहेंगे कि मिज़ोरम बहुत बड़ा राज्य है। मिज़ोरम अपने आप में उसका एरिया राजस्थान के सामने, यूपी के सामने, एमपी के सामने बहुत छोटा है, लेकिन अपना एरिया का चौरासी परसेंट उसका जंगल ही है। तो परसेंटेज वाइज अगर फॉरेस्ट एरिया देखें, बहुत इंपॉर्टेंट है ये देखिए कि percentage wise forest area maximum Mizoram में है, दूसरे नंबर पर अरुणाचल प्रदेश है। यहाँ पर भी परसेंटेज वाइज भी हरियाणा में सबसे कम आता है। यूनियन टेरिटरी में मैक्सिमम जो एरिया मिलेगा जंगल का वो लक्षद्वीप में मिलेगा, फिर उसके दूसरे नंबर पर अंडमान निकोबार आइलैंड्स में मिलेगा, और सबसे कम एरिया जो मिलेगा वो लद्दाख में मिलेगा परसेंटेज वाइज, क्योंकि लद्दाख है बहुत बड़ा, जंगल बहुत कम है वहाँ पे। Prelims के लिए लास्ट में कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। सबसे पहले आता है कि अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये चीज़ इंक्लूड कर दी गई है, इसको आप एक बार पॉज कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, ये सब चीज़ इंक्लूड कर दी गई है। Uttarakhand का एरिया यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Uttarakhand के अंदर 45.44% ऐसा एरिया है Uttarakhand का जो जंगल का आता है, यानी कि जंगल का एरिया, फॉरेस्ट एरिया कितना है, फॉरेस्ट कवर कितना है Uttarakhand का, 45.44% अकॉर्डिंग टू I S F R 2021। Next आता है कि फैक्ट्स देख लेते हैं Prelims के लिए। तो आर आई एन एल ने लॉन्च किया है safety is my responsibility campaign as part of Azadi का अमृत महोत्सव। जो के वी आई सी है यानी कि, अ, Khadi and village industries commission, उसके चेयरमैन हैं श्री मनोज कुमार। प्राइम मिनिस्टर ने पी वी सिंधु को कॉन्ग्रेचुलेट किया था on winning her first ever Singapore open title. तो बैडमिंटन का सिंगापुर ओपन टाइटल हुआ था, तो उसके लिए प्राइम मिनिस्टर ने, अ, कॉन्ग्रेचुलेशन किया है पी वी सिंधु को, क्योंकि वे जीती हैं। फिर I N S Sindhu ध्वज जो अपने आप में एक सबमरीन है, उसको डीकमीशन कर दिया गया है, यानी कि उसको सेवा से निवृत्त कर दिया गया है 35 साल की सर्विस के बाद। फिर इंडिया ने जो 200 करोड़ कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लगाने का जो लैंडमार्क हासिल किया वो 17 जुलाई 2022 को किया, और पीएम ने कंडोल किया है passing away of noted singer Shri Bhupinder Singh. तो श्री भूपिंदर सिंह की जब डेथ हुई तो प्राइम मिनिस्टर ने उसको, अ, कंडोल किया, और भूपिंदर सिंह कौन है, ये सिंगर हैं। तो इसके ऊपर सवाल पूछ सकते हैं कि ये कौन रहे, अभी इनका हाल ही में इनका, अ, निधन हुआ है, तो ये कौन थे, तो ये सिंगर थे। तो इसी के साथ आज के CURRENT AFFAIRS कंप्लीट होते हैं गाइस। इसमें आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है, सजेशन है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखा करिए जिससे कि आपको सब चीज़ें कवर हो जाएँ। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.